स्वागत है आपका दबिहार बुलेटिन में बड़ी खबर मध्यपूरा से आ रही है जहां एक सन की पती ने अपनी पतनी और महज साथ साल की बेटी की गला काट कर हत्या कर दी है दरसल भराई थाना छेदर की गोड़ला गाउं में एक विवाहिता का कटना सर मिलने के बाद इलाके में संसनी फैल गई बताया जाता है कि पती नहीं महिला और अपनी एक बेटी की हत्या कर दी है महिला का धर और बेटी का सब स्रीनगर थाना छेतर के पोखडिया सरहत गाउं से बरामद हुआ है यहां महिला का सश्राल है खटना की जानकारी मिलने के बाद पुलिस मौके पर पहुँच जोड चान भी कर रही है बताया जा रहा आगी गोड़ेला गाउं के बाबुल गाजा की बहन की साधी वर्सो पुर्व स्रीनगर थाना छेतर के पोखडिया गाउं में हुई थी महिला को तीन बच्चे भी थे लेकिन महिला का पती के साथ अक्सर विवाद होते रहत था इस कारण से महिला की पिटाई भी की जाती थी प्रतायाणा से तंगा कर विवाईता पंदर दिन पहले अपने माई की आ गई थी जहां से वो अपने सस्राल जाना नहीं चाती थी इसी बीच लगभग दर दिन पहले विवाईता का पती सस्राल आया पत्नी की विदाई कराने के लिए लेकिन जब पत्नी विदाई नहीं कराना चाती थी तो फिर पती अपने गाउं से अपने साथ गाउं का वार्ट सरस्य समेथ 18-10 लोगों के साथ आया गाउं में पंचायज भी हुई उसे फैसला हुआ कि दोनों राजी खुशी से रहेंगे इसके बाद विवाईता की विदाई कराई गई इसी बीच आजाने सुबह जब गाउं की लोग खेत की और टहलने के लिए निकले तो गाउं से बार पुलिया पर एक महिला का सब रखा हुआ था इसकी सुचना मिलते ही गाउं के बहुत सारे लोग वहां जुट गए इसके बाद लोगों ने उसकी पहचान बाबुल राजा की बहान रुक्साना के रूप में की हलांकि घटना की सुचना पाकर मौका एक बारदात पर पहुंची पुलिस मामले की जांट में जुट गई है बहराल आरोपी पती फरार बताया जा रहा है कि इसकी में बाद पर रहा है यहां से फुपा सशूरे लिएख जाया है बढ़ाऑगी है तो भी लौक का कर रहे तरह लोग का कर भी को आदने बात है ना तब सब मढल हो जोगई कितने दिन पहले ले गया था दो आठ दस दिन पहले किसे खबर मिली आप लोग को कि सुबह में वह कुंची को है वहां पुंची को है और ले लेटरिंगे लेट अजगना कुछिको देखल के खुत हमारा सासूर भी बोर में तो बुरहा आदमी उन्हाची पहले अनारमा हमारा छोटका दियोर गुले तो ऊचे लेकि हमारा बही में तू हमारा भी इस हम्रा सासूर भुरहां जितन पहले रहा हमें तो उन्हाची बुरहाद में उन्हाची कि सरह का जो हम्रा जोग लोगका है अप nag लेगे ले